हेलो दोस्तों, आप सभी को पुनः ITI technical skill siwan में स्वागत है। आज के इस वीडियो में देखेंगे जो कि फिटर, जो कि मैकेनिकल ऑल ट्रेड जो होता है, यहाँ पे आप इतने सारे ट्रेड के देख रहे हैं, मेंशन किया गया है। इन सभी ट्रेडों का ये पेपर है, जो कि यहाँ पे पेपर पे लिखा हुआ डेट जो 22 का है, यानी कि 12 मार्च 2022 का ये डेट का पेपर है। इस पेपर को देखेंगे और इस पेपर में आप देखेंगे और भी कि यहाँ पे आपका ये पेपर है जिसमें क्वेश्चन पहला हम बताएंगे, इसमें answer draw free hand sketch of any two, किन्हीं दो का आंसर करना है इसमें दो में, जिसमें क्या क्या दिया है आपको, PLAIN WASHER दिया है, SLOTTED nut दिया है, CASTEL NUT दिया है। तो आपका एक लिस्ट पूर्व के वीडियो में हम दिए हुए थे जहाँ से इन सभी प्रश्नों को लगभग पूछे जा रहे हैं, जिसमें plain washer, slotted nut, bolt और की के बारे में पूछे जा रहे हैं। उसके बाद आप देख पाएंगे इसका आंसर, हम इस वीडियो को आंसर देते हैं इसमें, तो वीडियो के अंत तक बने रहें और आपका अपना आंसर मिला है। चलिए दोस्तों, तो देखिए आपका ये PLAIN WASHER है, यहाँ पे नीचे में देख रहे हैं PLAIN WASHER है, और यहाँ पे ही देख रहे हैं वाशर का पूरा ये ऑर्थोग्राफिक दिया गया है। ये आपका टॉप व्यू हो गया और ये आपका एलिवेशन व्यू हो गया। जबकि इसको हम तोड़कर ऑर्थोग्राफिक का दिए हैं, इस तरह से आपको नहीं करना है। कभी-कभी एग्जाम में इसको तोड़ने के लिए पूछा है, इसलिए मैंने इसको लिया है। ये होता है, इसको हम बताते हैं कैसे कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, एक सर्कल ड्रॉ कर देना है, फिर इसके बाद एक बड़ा सर्कल ड्रॉ कर लेना है इसके साथ में ही बराबर थोड़ा सा गैप करके पाँच एम एम का, और इसके अंदर एक छोटा सा सर्कल ड्रॉ कर देना है, ठीक है। और इसके बाद आपको इसको थोड़ा सा थिकनेस दिखा देना है, इस प्रकार से थिकनेस दिखा देंगे और ये हो गया थिकनेस। ये वाशर हो गया। और ये वाशर के जो कि टेम्परिंग होता है, यहाँ पे इस वाले भाग को चेम्फर किया गया होता है, जो को आप देखेंगे ये वाले पोर्शन को चेम्फरिंग किया गया होता है, ये वाला इतना भाग को चेम्फरिंग किया गया होता है, जो कि यहाँ पे दिखाया गया आपको देखेंगे 45 डिग्री पे इसको चेम्फरिंग किया गया होता है। और इसका जो ये थिकनेस जो यहाँ दिखाया गया है वो one point, zero point one two D होगा, जो कि यहाँ पे थिकनेस दिखाया गया है। तो इस प्रकार का आपका PLAIN WASHER होगा, हम बनाएंगे आप इस तरह से, तो आपका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। और वाशर के देख लेंगे कितना होता है, चार एम एम से लेकर ये कितना जाता है, एक सौ पचपन एम एम के साइज़ में आपको अवेलेबल होता है वाशर, ठीक है। तो ये आपका जनरल वाशर कहलाए या PLAIN WASHER कहलाए, और इस वाशर का उपयोग हम सभी जगह दे सकते हैं। जितने आपके ऑटोमोबाइल्स हैं, गाड़ियां हैं, उन सभी में आपको देखने को मिल जाएगा। और सामान्य आपको हैंडपम्प वगैरह में भी घर पे देखने को मिलता है। तो ये आपका PLAIN WASHER है। नेक्स्ट इसके बाद SLOTTED NUT को हम लेकर आते हैं। आप चलिए दोस्तों, तो देखिए आपका दूसरा प्रश्न का आंसर, इसमें slotted nut की बात की गई है, तो slotted nut आपके सामने दिख रहा है और slotted nut का ये आपका ऑर्थोग्राफिक है। slotted nut में आप देखेंगे कि आपका ये HEXAGONAL होगा। तो अब क्या करें, सबसे पहले एक सर्कल डायक ड्रॉ कर दें, इसके बाहर एक ड्रॉ कर दे इस प्रकार से, ठीक है। और इसके बाद आपको क्या करना है, ये सिक्स साइड तैयार कर लेना है। सिक्स साइड तैयार करेंगे इस प्रकार से, ये वाला भी सिक्स भाग होगा, इसमें आकर मिल जाएगा। सिक्स साइड हो गया आपका, दिख रहा है। इसको वर्टिकली नीचे को ड्रॉ कर लेंगे और फिर इसको मिला लेंगे आपस में, मिल जाएगा आकर। इसके बाद आपको क्या करना है कि इसमें वो थ्रेड कटना है, तो यहाँ पे थ्रेड बना रहेगा इसमें। और इसके जस्ट बाद आपको एक और चीज़ ध्यान रखना है, जो कि इसमें इरेज किया जाएगा, यानी कि यहाँ पे आपको स्लॉट कटा रहेगा तो ये वाला भाग यहाँ पे इरेज रहेगा, ठीक है। और इसके सामने भी इसमें इरेज रहेगा और ये स्लॉट कटा होता है, इसलिए इसका नाम slotted हेड होता होता है। यहाँ भी आपको कटा रहेगा ये भाग, इसमें भी आपको दोनों कटा रहेगा पूरा यहाँ से यहाँ तक, ये सभी तरफ से आपको स्लॉट में कटा रहेगा। ये आप भी देखें यहाँ पे कट गया ये, इसका अपोजिट वाले भी कटेगा। अब ये आपको कटने के बाद यही आपका स्लॉट बनाना है, तो इसको हम कलर को चेंज कर लेते हैं बनाने के लिए स्लॉट को, और यहाँ पे लेते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे स्लॉट बना रहे हैं, ये स्लॉट आपने देखा यहाँ पे बनाया मैंने इस प्रकार से, और इसकी ऊपर की भाग भी ये डायरेक्टली यहाँ से यहाँ तक मिला रहेगा और नीचे करके इसको यहाँ मिला लीजिएगा। ये स्लॉट कट गया। फिर यहाँ भी आप देखेंगे इसको स्लॉट कट रहा है, पूरे अंदर तक इसका स्लॉट कटता है। यहाँ भी इसका स्लॉट कट गया, ये इस तरह से होगा। ऊपर से यहाँ भी देखेंगे ये स्लॉट कटेगा, नीचे को जाएगा ये। फिर यहाँ भी आपका ये स्लॉट कट गया, नीचे को गया। फिर ये आप देख रहे हैं यहाँ पे ये नीचे वर्टिकली आएगा आधा में, तो इसका गहराई वगैरह सब बताते हैं कहाँ इतना है। इस तरह से आपका कटा होता है। और यहाँ पे स्प्लिट देख रहे हैं, ये पिन है, ये पिन इसके अंदर से होकर क्या होता है, इसके पिन जो होता है यहाँ से होकर ये वर्टिकली यहाँ तक आपको चला जाता है और ये इधर मुड़ कर हो जाता है। यहाँ पे इसको क्या करता है, बोल्ट के साथ नट को लॉक करके रखता है। वाइब्रेशन होता है या आपको स्टीम इंजन जो होता है वहाँ पे ज़्यादा सा कंपन होने के कारण क्या होता है, ये खुलता है, तो खुले नहीं, इसे आपका ये आराम से फिट रहे, इसके लिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। अब इस तरह से ही आपका दूसरा जो नट है वो आपको CASTEL NUT ही ऐसा ही होता है, उसमें भी बस सिर्फ एक अंतर ये मिलता है दोनों में कि यहाँ पे जो आपको फ्लैट बन रहा है, देख रहे हैं सभी में फ्लैट फ्लैट, बस यही एक वहाँ पे सिलेंड्रिकल अर्ध सेमी सर्कुलर इस तरह से राउंड नीचे की तरफ बन जाएगा। क्या होगा फिर से देख लीजिएगा, जो यहाँ पे स्लॉट बन रहा है इसी को आपको क्या करना होगा, यहाँ पे ये राउंड हो जाएगा, उसमें ये वाला पोर्शन जहाँ राउंड हो गया, यहाँ पे नीचे को ये डैश डैश करके दिखा देते हैं, ये वाला पोर्शन क्या हो जाएगा, राउंड हो जाएगा, तो वो क्या कहलाएगा, CASTEL NUT कहलाएगा। और इस तरह से फ्लैट बन रहा है, यहाँ पे फ्लैट बन रहा है, तो इसलिए इसका क्या कहलाएगा, स्लॉट का स्लॉट कट रहा है इसलिए SLOTTED, और उसमें आपको राउंड होगा तो इसलिए उसको CASTEL NUT कहेंगे। तो इस प्रकार से आपने देखा। थोड़ा सा आपको इसमें और जो है इसमें हम एक बार फिर से दूसरे वीडियो को ना बनाकर हम इसी में आपको बता दें कि इसमें आप ये बना रहे हैं स्लॉट, इसी को इरेज कर दिया जाए और आपको यहाँ पे इरेज करने के बाद राउंड कर दिया जाए, सेमी सर्कुलर बना दिया जाए, तो वो कहलाएगा आपका क्या जी, तो वो कहलाएगा CASTEL NUT। तो यहाँ पे देखिए हम इसको राउंड कर रहे हैं CASTEL NUT बनाने के लिए, ये राउंड किया इस पर, ये राउंड किया इस पर और ये हुआ राउंड इस पर। तो ये आपका इस तरह से राउंड होता है, तो ये कहलाएगा CASTEL NUT। ठीक है, क्या कहलाएगा, CASTEL NUT। दोनों में सेम है, आपको दिखा देते हैं उसका भी फिगर, आप उससे देखकर समझ जाएंगे और उसकी गहराई वगैरह उसमें हम बता देते हैं। यहाँ पे इसकी देख रहे हैं इसकी चौड़ाई कितना है, यहाँ पे जीरो दशमलव टू फाइव है और इसकी गहराई यहाँ पे देख रहे हैं जीरो पॉइंट थ्री डी है। और इसमें स्प्लिट जो यहाँ पे स्प्लिट की जो आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक स्प्लिट देख रहे हैं, इसका क्या होता है कि आपको zero point two D thickness होता है। तो यहाँ तक सभी चीज़ समझ लिए, जान लिए। फिर हम इसको दिखाते हैं दूसरे को, इसके बाद जो CASTEL NUT होगा उसका। चलिए, तो आप देख पा रहे हैं यही आपका CASTEL NUT है जिसमें आपको ये राउंड बनाया गया है यहाँ पे, यहाँ पे और ये, ठीक है, यही आपका है CASTEL NUT। इसमें आपका कई साइड दिख रहा है, एक दिख रहा है, दो दिख रहा है, तीन दिख रहा है और उसका तीसरा साइड ढका हुआ है। तो ये भी HEXAGONAL होता है, उसके पहले वाले भी HEXAGONAL होते हैं, यानी कॉस्टल और जो आपको SLOTTED है दोनों HEXAGONAL होता है। और इस तरह से आपका यहाँ पे देख रहे हैं कि ये CASTEL NUT लिखा हुआ है कॉर्नर पे, आप देखेंगे यहाँ पे ये लिखा हुआ है, तो आपने इसमें देखा। अब इसके बाद की बात यह है कि इसमें आप CASTEL NUT के साथ साथ एक DOME NUT भी बहुत बार पूछा गया इसमें दिखाते हैं, और HEXAGONAL बोल्ट के हुई हम इस वीडियो में दिखाते हैं, तो अंत तक बने रहें और देखें उसको। चलिए दोस्तों, तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आपके सामने ये कस्ट DOME NUT है, क्या है, DOME NUT है आपके सामने ये दिख रहा है DOME NUT। इसका ये आपका टॉप व्यू है और ये वाला जो है आपको एलिवेशन व्यू है। पिछले बार एग्जाम में इसको तोड़ने के लिए पूछा गया था, तोड़कर ऑर्थोग्राफी बनाने के लिए दिया गया था, इसलिए मैं इसको यहाँ पे इसको मेंशन कर देते हैं कि इससे भी आप एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे इस तरह से। और इसको आइसोमेट्रिक में बनाएंगे तो वो कैसे बनेगा, आइसोमेट्रिक में आप बनाएंगे तो आइसोमेट्रिक में आप बनाएंगे जब भी तो ये आपको देखेंगे ये राउंड सा होगा और ये वाला भाग आपको इस तरह से दिखेगा, ठीक है। और यहाँ से आप देखेंगे तो यहाँ इस प्रकार से इसको बनाया गया रहेगा। ये वाला इस तरह से HEXAGONAL में बनाएंगे आइसोमेट्रिक में तो इस तरह से बना रहेगा डोम कट। इसका एक साइड आपको यहाँ पे डैश डैश में यहाँ सामने में दिखेगा इस तरह से, ठीक है। तो ये आपको डोम कट नट है और इसके अंदर का जो दिखाना चाहेंगे इस तरह से तो ये आपका राउंड सा दिखेगा यहाँ पे, नीचे वाला भी पोर्शन यहाँ पे दिख जाएगा इस तरह से। तो यही आपका डोम कट नट है। तो आइसोमेट्रिक पूछे तो इस प्रकार से बनाइए और ऑर्थोग्राफी में पूछता है तो ये अलग कर दीजिए और ये अलग कर दीजिए। यहाँ पे डी का वैल्यू आप देखेंगे तो यहाँ पे डी का वैल्यू दिया हुआ है। तो आपको क्वेश्चन में आपको क्या किया जाता है, डायमीटर का वैल्यू क्वेश्चन में मेंशन किया गया, जैसे बीस एम एम दिया रहता है या आपको पंद्रह एम एम दस एम एम जो भी है वो दिया रहता है। तो यहाँ से आप इस देख लेंगे और इसको आंसर करेंगे, ठीक है। आप इसको देखेंगे। चलिए दोस्तों, तो देखिए ये आपका लास्ट है, इसमें HEXAGONAL बोल्ट के बारे में बताया पूछा गया था। तो आप यहाँ पे देख लें ये HEXAGONAL है और इसके कुछ पार्ट्स नेम है वो देख लेंगे यहाँ से कि इसका पार्ट्स नेम यहाँ पे आपको दिखाया गया कॉर्नर में यहाँ है ना। तो ये आपका दिख रहा है बोथ साइड है और चैम्फरिंग आपको सभी तरफ आपको चैम्फरिंग दोनों तरफ किया गया होता है, आगे पीछे सभी, और इसमें सिक्स साइड होता है। तो आप सिक्स साइड देख लेंगे। और इसी के ऊपर यदि हम इस तरह से कैप लगा दें, इसको इस तरह से कैप लगा दें और इसको मतलब आपको समझना आने के लिए तो यही वाला कहलाएगा आपको डोम नट। इस तरह से कैप लगा होता है, ठीक है। HEXAGONAL वो भी होता है और ये होता है, इस तरह से कैप लगा हुआ है तो हमारा कहलाएगा डोम नट। तो HEXAGONAL बनाइए या कैप बनाइए, जितना भी आपने CASTEL देखा, आपने SLOTTED देखा, HEXAGONAL देखा, डोम नट देखा, सभी के सभी लगभग HEXAGONAL होते हैं, थोड़ा थोड़ा सा अंतर होता है। आप एक दो बार इसे प्रैक्टिस इस तरह से बनाने के लिए कर लेंगे। इस एंगल में बनाइए या आपको मैंने बताया वर्टिकली इस तरह से बना दीजिए, है ना। तो जैसे आपको मतलब प्रैक्टिस हो जाए बनाने के लिए आप उस तरह से बना लेंगे, इस तरह से आप बना दीजिए या फिर जैसे आपने यहाँ दिया है वैसे बना दीजिए। तो किसी प्रकार से आप बनाएंगे तो आपका आंसर हो जाएगा। और इसमें लिख देंगे इसके नीचे नाम, HEXAGONAL पूछे तो HEXAGONAL लिख दीजिएगा, है ना। और यदि आपको डोम नट पूछे तो आप डोम नट लिख दीजिएगा, CASTEL पूछे तो आप CASTEL लिख दीजिएगा, जो भी आपको पूछे SLOTTED पूछे तो आप SLOTTED लिख दीजिएगा। जो भी आपसे नाम पूछे उसका नाम पूछ बना दीजिए, लिख दीजिए, और फिगर को उसका ऑर्थोग्राफिक या आइसोमेट्रिक जो भी पूछता है आप उसे बना देंगे। तो आपको ऑर्थोग्राफिक और आइसोमेट्रिक दोनों प्रकार से हमने दिखाया इस वीडियो में। इस चीज़ को आप अंत तक देखें और समझें। मैं उम्मीद करता हूं कि आपका आंसर अच्छा हुआ होगा। फिर हम मिलेंगे इसके नेक्स्ट क्वेश्चन के आंसर के साथ। तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।